नमस्कार दोस्तों, आज आप सीखने जा रहे हैं Bearish Harami pattern को। हाँ जी, ये जो आपके सामने दिखाई दे रहा है ये क्या है, Bearish Harami pattern. इसमें एंट्री कब लेनी है, स्टॉप लॉस कब लगाना है, ये बनता कब है, इसमें ट्रेड कब करना है, इन्हीं सभी सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं। और ये एक अच्छा पैटर्न है और ये आपको पैसा कमाने में काफ़ी अच्छा मदद कर सकता है। तो ऐसे अच्छे पैटर्न की वीडियो आप देख रहे हैं तो आप एक अच्छे इन्वेस्टर या अच्छे ट्रेडर होने वाले हैं, मैं आशा करता हूं। तो आप बने रहिए, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और इस अनुभव का आप भी फायदा उठा सकते हैं कि ऐसा पैटर्न बने तो आपको क्या करना है। तो देखते हैं Bearish Harami चार्ट पैटर्न को। जापान के लोगों ने ये चार्ट पैटर्न का ज़्यादातर नाम रखा है। तो ये Bearish Harami pattern जो है वो किसके ऊपर रखा गया है? देखिए, bullish harami एक candlestick pattern है, उसका उल्टा जो होता है उसका नाम है Bearish Harami. हरामी शब्द का मतलब क्या है? हरामी शब्द का मतलब है प्रेग्नेंट लेडी, जैसे कि ये रही। तो इस पैटर्न की सिमिलरिटी कैसे हो रही है इससे? देखिए, ये एक मादा को प्रेजेंट करती है, ये वाली जो कैंडल है ये ग्रीन वाली, और ये जो छोटी कैंडल है रेड, ये वाली, ये एक बेबी को प्रेजेंट करती है। तो इसीलिए इसका नाम bullish harami और Bearish Harami के नाम से इन्होंने रखा है। तो अब समझते हैं इस पैटर्न को। देखिए, जब मार्केट में uptrend होता है, हाँ जी, देखिए ये मार्केट में uptrend है, मार्केट अपसाइड के लिए जाती हुई नजर आ रही है आपको बार बार। तो ये क्या है, uptrend के बाद बनने वाला पैटर्न है। कैसा पैटर्न है? uptrend के बाद बनने वाला पैटर्न है। देखिए, एक ग्रीन कैंडल आपको नजर आ रही है, इसके बाद एक छोटी रेड कैंडल आपको नजर आ रही है। इन दोनों को मिला के जो शेप बनती है इसे ही कहते हैं Bearish Harami pattern. यानी Bearish Harami चार्ट पैटर्न जो बनता है ये दो कैंडल से मिलके बनता है और ये uptrend के बाद बनता है। और uptrend चल रहा है, उसके बाद एक कैंडल गैप डाउन ओपन होती है। देखिए इस कैंडल की क्लोजिंग कहाँ है, इस कैंडल की क्लोजिंग ये रही, ये आपको नजर आ रही है ना, इस कैंडल की क्लोजिंग कहाँ है, ये इस कैंडल की ओपनिंग है। परंतु क्या हुआ कि नेक्स्ट कैंडल यहां से ओपन होनी चाहिए, परंतु ओपन कहां से हुई है, यहां से ओपन हुई है। तो ये क्या है, ये जो फासला बच गया है ये गैप डाउन है, आपको नजर आ रहा है। यहां से क्लोजिंग हुई, परंतु अचानक से क्या हो गया, सेलर एक्टिवेट हुआ और उसने प्राइस को अचानक से नीचे धकेल दिया। ये देखिए नीचे धकेल दिया और ओपनिंग यहां हुई है, यानी जबरदस्त सेलर यहां पे एक्टिवेट हो रहा है। गैप डाउन ओपन होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे सेलर अचानक से ओपन हुआ है, यानी भारी मात्रा में वो सेलर एक्टिवेट हुआ है, तभी ये जाके ये कैंडल गैप डाउन ओपन हुआ है और एक छोटी candle ये क्लोज करता है, इस candle से छोटी candle ये क्लोज करता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूं bullish harami में क्या होता है। bullish harami में देखिए ये वाली जो candle है स्टार्टिंग वाली रेड होती है और इसके बाद एक छोटा candle बनता है वो ग्रीन होता है। ये bullish harami pattern है। इसमें फर्स्ट candle रेड होती है, सेकंड वाली candle जो है ग्रीन होती है, परंतु ये bearish harami है तो ये उल्टा है, ये वाली ग्रीन है और ये वाली red candle है। और इसके बनने के बाद क्या होता है, यह पैटर्न बनने के बाद मार्केट नीचे की तरफ मूवमेंट देती है, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। पहले क्या था, uptrend था, उसके बाद ये पैटर्न बनता है दो candle से मिलके और उसके बाद मार्केट डाउन साइड चली जाती है। यह बीरिश पैटर्न है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि बीरिश पैटर्न है, bearish harami pattern. ये पैटर्न कैसा है, बीरिश है, तो ये बनने के बाद कैसा माहौल होगा, बीरिश माहौल होगा। ये संकेत कंप्लीट हो गया है आपको। और इसको कैसे ट्रेड करते हैं यह सभी चीजें हम चार्ट पे समझने वाले हैं कि इसको ट्रेड करने से पहले हमें क्या-क्या देखना है। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको अच्छे इन्फॉर्मेशन मिलते रहें। ये सभी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालने वाला हूं। तो लीजिए अब हम लेके आ गए हैं एक चार्ट को। तो चार्ट पे आपने क्या देखना है कि bearish harami candlestick pattern कैसे बनता है। देखिए फर्स्ट कंडीशन क्या है, ये uptrend में होने के बाद ही ये बनेगा। तो मार्केट uptrend में है, आपको साफ साफ नजर आ रहा है। पहले वाला एक नंबर जो कंडीशन है वो आपको लग रहा है कि सही फुलफिल हो रहा है। क्या हो रहा है, uptrend में है मार्केट। इसके बाद दूसरा क्या होगा, इसके बाद मार्केट रिवर्स करेगी। परंतु ये तो हमें चलते हुए चार्ट में नहीं पहचान सकते कि मार्केट रिवर्स कर रही है नहीं कर रही है। परंतु uptrend में होने के बाद क्या होगा, bearish harami चार्ट पैटर्न बन रहा है, ये हमें फाइंड करना है। देखिए कि ये बड़ा ग्रीन candle नजर आ रहा है, ठीक है, ग्रीन candle नजर आ गया। उसके बाद क्या हुआ, देखिए इस candle की क्लोजिंग कहाँ है, ये रहा, और ये इसका हाई है। और यहां देखिए candle कहाँ ओपन होता है, ये रहा candle है, कहाँ ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है।
यही मैंने आपको बताया था। दूसरा नंबर क्या होगा? दूसरा नंबर होगा कि candle गैप डाउन ओपन होने वाली है। Candle गैप डाउन ओपन होगी। गैप डाउन ओपन हुआ, एक छोटा candle बना। कैसा candle बन गया? ये एक छोटा candle बन गया है, रेड आपको नजर आ रहा है। तो इसके बाद क्या हुआ, हमें समझ आया कि ये bearish harami candlestick pattern बन रहा है। ये देखिए, ये कौन सा candlestick pattern बन रहा है? Bearish harami candlestick pattern बन रहा है। हमें ये बिल्कुल साफ साफ नजर आ गया। तो इसके बाद हमें क्या सोचना है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगी। ये संकेत हमें मिल गया कि bearish harami candlestick pattern है, मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाली है। तो हमें क्या करना है, एंट्री लेनी पड़ेगी। हमें पता चल गया कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगी तो एंट्री लेनी पड़ेगी। देखिए हम पहले सबसे पहले क्या है, इस candle के हाई और लो को मार्क करते हैं। ये देखिए, ये जो candle है, बड़ी वाली candle जो है, इसके लो और हाई को मार्क करते हैं। तो हमें क्या करना है, एंट्री लेने के इंतज़ार कब तक करना है, जब तक ये जो बीरिश candle हैं, इस candle के जो लो है, ये वाला जो candle का लो है, इस लो को ब्रेक नहीं कर दे। इस candle ने इस लो को ब्रेक किया नहीं किया, इस candle ने इस लो को ब्रेक किया नहीं किया, इस candle ने इस candle के जो ग्रीन वाली candle है इसके लो को ब्रेक किया। तो हमें क्या करना है, एंट्री हमें इस candle के बनने के बाद लेना है। यहाँ यहाँ हमारी एंट्री बनेगी। स्टॉप लॉस कहाँ बनेगा? स्टॉप लॉस देखिए यहाँ बनने वाला है। ये जो candle का हाई है ये हमारा स्टॉप लॉस, समझ गए। आपने यहाँ एंट्री लिया है, इसके बाद देखिए कहाँ तक गया ये candle, यहाँ गया, परंतु क्लोजिंग इसने यहाँ दी। कुछ लोग यहाँ पहचान जाते हैं, कुछ दिन बाद एक्सपीरियंस कर लेंगे तो उनको समझ आ जाता है कि bearish harami candlestick pattern बन रहा है, तो एंट्री ले जाएंगे, वो एडवांस में भी एंट्री ले जाएंगे। कुछ लोग यहाँ भी एंट्री ले जाएंगे, परंतु अब जब तक परंतु जब तक आपको एक्सपीरियंस नहीं है, आपको बिल्कुल एंट्री कब लेना है, जब इस candle के लो को ब्रेक करने के बाद ही आपको एंट्री लेना है, ठीक है। उसके बाद देखिए मार्केट कहाँ तक गिरा है।
साफ साफ नजर आ रहा है कि मार्केट डाउन साइड गया है और हमारी एंट्री लेने के बाद अच्छा प्रॉफिट हमें ये दे सकता है। तो ये bearish harami candlestick pattern है। इसमें क्या देखना है, पहले मार्केट uptrend में होना चाहिए, इसके बाद ये दो कैंडल वाला पैटर्न आपको बनता हुआ नजर आएगा। इसमें जो टॉप है, इन दोनों कैंडल का टॉप जो है वो आपका एसएल बनेगा और इसके लो की, इसका लो जब ब्रेक होता है वो उसके बाद आपकी एंट्री बनेगी। हाँ जी, जो ग्रीन कैंडल का लो है उसको ब्रेक कोई भी कैंडल करती है उसके बाद आपकी एंट्री बनने वाली है। परंतु ये देखिए, ये कैंडल एक बड़ा साइज का कैंडल है, अमूमन ऐसा कैंडल नहीं मिलता है, अमूमन ऐसा कैंडल नहीं मिलता है। देखिए यहाँ से नीचे आ रहा है मार्केट, हो सकता है वो यहीं क्लोज कर दे, आपकी एंट्री इसी के आसपास बन जाए। ज़्यादातर कैंडलें इतनी बड़ी नहीं होती, तो आपकी एंट्री इसके लो के ब्रेकआउट के बाद ही बन जाएगी। एक आध बार होता है, जैसा कि आप इस कैंडल में देख रहे हैं कितना बड़ा कैंडल आ जाए, बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा कैंडल आपको नज़र आ रहा है। ऐसा कैंडल बहुत ही रेयर मिलता है। तो आपको स्पष्ट नज़र आ रहा है कि ये पैटर्न बनने के बाद मार्केट डाउन ट्रेंड में जाएगी और वहाँ से आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं।